5T प्लान है, पहला T है टेस्टिंग, हमने देखा कि जिन जिन देशों ने टेस्टिंग नहीं की, वो जब करोना फैल गया तो उसको करोना को निंतरित नहीं कर पाए। अगर आप टेस्टिंग ही नहीं करेंगे आपको पता ही नहीं चलेगा कि कहां कहां किस किस घर में करोना फैला हुआ है और अगर आप टेस्टिंग नहीं करेंगे और करोना फैलता गया नीचे एक आदमी दूसरे को दूसरा तीसरे को और इस तरह से ये चारों तरफ फैल रहा हूँ, इसको करोना है, इसको क्वारेंटाइन कर दो, उन्होंने एक एक को इडेंटिफाइ किया ताकि वो दूसरे लोगों को संक्रमित ना कर सकें, अगर हम टेस्टिंग नहीं करेंगे हमें पता ही नहीं चलेगा कि कौन संक्रमित हो गया, कौन इंफेक्ट हो गया और हमने और पचास हजार लोगों के टेस्ट के लिए और किया हुआ है, और वो और आने चालू हो गया है, एक लाख लोगों के रैपिड टेस्ट के लिए हम लोगों ने और कर दिया है, और शुक्रवार से हमें वो एक लाख रैपिड टेस्ट कराने के लिए हमारे पास हैं जहां हमें लगता है कि करोना के पेशेंट थोड़े से ज़्यादा निकले जैसे मर्कज में निकले किस किस से मिला चौदा दिन में किस किस से मिला उनको सब को identify करते हैं हमारी टीम बहुत efficient टीम है हमारे पुलिस की मदद भी लेनी चालो की है एक आदमी पॉजिटिव निकला उसने हमें बताया जी पिछले 14 दिन के अंदर में इन 100 लोगों से मिला था हमने उन 100 लोगों को कहा कि भी आप अब सेल्फ कॉरिंटाइन में घर में 14 दिन रहोगे अब वो 14 दिन घर में रह रहे हैं की नहीं रह रहे हैं इसके लिए हम पुलिस की मदद लेते हैं पुलिस को हमने अभी तक 27702 लोगों के फोन नमबर दी हैं ये पता करने के लिए कि वो जो सेल्फ कॉरिंटाइन वाले हैं गर में रह रहे हैं की नहीं रहे हैं उनके फोन से पता चल जाता है कि फोन का मूवमेंट तो नहीं हो रहा हैं वो घर में रहे हैं की नहीं रहे हैं उसके उपर फिर मॉनिटरिंग कर रहे हैं इसके साथ साथ हम ये भी पता कर रहे हैं कि मरकज के जो लोग निकले थे लगबग तो उन एरिया को सील कर दिया जाएगा तो ट्रेसिंग के बेसिस पे हम सेल्फ कॉरेंटाइन करेंगे सीलिंग करेंगे और मॉनिटरिंग करेंगे कि लोग सेल्फ कॉरेंटाइन फॉलो कर रहें कि नहीं कर रहें हमारा तीसरा टी है ट्रीटमेंट जो बिमार हो जाता है फिर उ हमने इस टाइम ओलेडी लगबग तीन हजार बेड्स की क्षमता तयार कर लिया LNJP हॉस्पिटल हमने पूरी तरह से कोरोना हॉस्पिटल डिक्लियर कर दिया अब वहाँ पे कोई इलाज नहीं हो रहा है डेड़ हजार बेड़ वहाँ पे हैं वहाँ पे केवल और केवल कोरोना वालों का इलाज होगा GBPANTH हॉस्पिटल में 500 बेड हैं उसको हमने कोरोना हॉस्पिटल डिक्लियर कर दिया वहाँ पे अब किसी का इलाज नहीं हो रहा है राजीव गंदी सूपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल में साड़े चार सो बेड्स हैं, उसको हमने पूरी तरह से कोरोना बेड, कोरोना हॉस्पिटल डिकलेर कर दिया, वहाँ पे अब किसी का इलाज नहीं हो रहा है, तो इस तरह से 2450 बेड्स सरकारी क्षित्र में हैं, और 400 बेड्स हमने प्राइवेट हॉस्पिटल के अंदर कोविड डिकलेर कर दिये हैं, इसमें मैक साकेत का इबलॉक पूरी तरह से कोविड डिकलेर कर दिया गया है, जहां पे 318 बेड्स हैं, अपोलो के 50 बेड्स कोविड डिकलेर कर दिये गए, वहाँ पे और कोई ट्रीटमेंट नहीं होगा, गंगराम कॉलमेट के 42 बेड्स, वो अलग बिल्डिंग है उनकी, उसको हमने कोरोना के लिए डिकलेर कर दिया है, वहाँ और कोई ट्रीटमेंट नहीं होगा, यह सारे मिलाके 2950 बेड्स बनते हैं, आज दिल्ले में 525 पेशेंट्स हैं, 2950 बेड्स हमारे कोरोना के लिए अलग से यर मार्क कर दिये गए, तो लग बग अगर 3000 तक पेशेंट्स होते हैं, तो मैं पास हॉस्पिटल के अंदर बेड्स हैं, 3000 क्रोस कर जाता है, तो हम GTV हॉस्पिटल को पूरी तरह से कोरोना डिकलेर कर देंगे, GTV में हमारे पास 1500 बेड्स हैं, तो साड़े 4000 बेड्स हो जाएंगे, इस तरह से हमने प्लैनिंग किय होंगे तो क्या होगा, 4000 पेशेंट होंगे तो क्या होगा, 5000 पेशेंट होंगे तो किसको टेक ओवर करेंगे, इस तरह से 30,000 active patients, अगर दिल्ली में 30,000 patients हो जाते हैं, active patients, ट्रीट कियो वे नहीं, कई लोग ऐसे हैं जो कि अस्पताल में आए, इलाज हो गया, ठीक हो गया और होंगे, उसकी हमने पूरी तयारी किया है, 30,000 active patients में हमारे पास 8,000 hospital के beds होंगे, वो कौन-कौन से hospitals में होंगे, उसकी सारी चिन्नित कर लिया, कोई अगर यह सोचे कि माखेला को ठीक कर दो, वो नहीं हो सकता, यह teamwork पे जब तक हम काम नहीं करेंगे, टीम की तरह, और मुझे बड़ी खुशी है कि आज सारी सरकारें एक टीम की तरह काम कर रही है, राजनीती से उपर उठके सारी सरकारें, केंदर सरकार, राज्य सरकारें, सारी एजन्सीज, सब एक टीम की तरह काम कर रही है, और मुझे बहुत खुशी है कि हम सब मिलके एक टीम की तरह काम कर रहे ह इसमें सारी राज्य सरकारों को भी मिलके काम करना पड़ेगा अगर हम दिल्ली के लोग यहां बैठके सोचें कि अपने कोई दिल्ली दिल्ली का सोचना है महराष्टर में कोई बिमार पड़ रहा है तो अपने को चिंता करने की जूरूरत नहीं है ऐसा नहीं है महराष्टर में अगर कोई बिमार है और जिस दिन लॉकडाउन खुलो और वो दिल्ली आगया तो फिर अपने दिल्ली में फैल जाएगा दिल्ली में कोई बिमार है और कर लॉकडाउन खुलेगा वो पश्चिम बंगाल चला गया तो वहाँ पे फैल जाएगा तो अपने सारे सरकारों को और सारे देश के लोगों को एक परिवार की तरह एक जुट होकर एक टीम की तरह काम करना पड़ेगा और सारी राज्य सरकारों को हमें आपस में एक दूसरे से सीखना भी है मैं मुझे बड़ी खुशी होती है, मैं देखता हूँ कि तमिलाडों में ये हो गया, महराष्टर के अंदर ये हो गया, केरिला में ये हो गया, पश्चिम बंगाल में ये हो गया, राजस्तान में ये हो गया, चीजें सही चल रही है, इसकी जिम्मेदारी मेरी है, दिल्ली के अंदर 24 घंटे moment to moment ट्रैक करना कि जो पूरा हमने प्लान बनाया वो प्लान उसके हिसाब से चल रहा है इसकी जिम्मेदारी मेरी है वो 24 घंटे मैं ट्रैकिंग कर रहा हूं मैं मॉनिटर कर रहा हूं और मैं